मेरा नम संजे भाटिया है, मैं पेशे से एक डॉक्टर हूँ ये घटना तब की है जब मैंने अपनी डॉक्टरी पूरी कर ली थी और मुझे पहली बार हॉस्पिटल के आईस्यू में जाना था आईस्यू में जब मैं गया तो मैंने देखा एक तीस साल की लड़की बेट पर लिटी हुई थी उस लड़की का कार एक्सिडन्ट हुआ था और पिछले तीन दिन से वेंटिलेटर पर थी जो मरीज कोमा में चला जाता है जा जिनका दिल काम करना बंद कर देता है उन्हें वेंटिलेटर पर रखा जाता है इस लड़की के बचने की बिलकुल उमीद नहीं थी और आखिर के तीन दिन वेंटिलेटर पर रखने के बाद लड़की को वेंटिलेटर से हठाना था तांकि उसे मृतिक खुश्ट किया जा सके और धुरभाग्या से ये काम मेरे हिस से आया मैं आईसु में दाखिल हुआ तो उस लड़की का पती, सांस और बाप सब कमरे में थे और उनकी आँखों में आंसु थे सब जोर जोर से रो रहते जैसे ही मैंने उस लड़की के घरवालों को देखा मेरे शरीर में कम कम पी शुरू हो गई क्योंकि ऐसा मैं पहली बार देख रहा था जैसे मैं उस लड़की के परिवार के पास आया उन्हें हैसास हो गया कि अब मैं वेंटी लेटर हटाऊंगा और फिर वो लड़की हमेशा के लिए उन्हें छोड़ कर चली जाएगी इस से पहले मैं कुछ करता सभी परिवार वालों ने उस लड़की का हाथ पकड़ लिया और रोते हो इससे कहने लगे हम तुमसे बहुत प्यार करते है हमें तुम्हारी बहुत याद आएगी प्लीज वापस आजाओ वो लड़की कुमा में थी उससे कोई होशना था परिवार को ऐसे रोते बिलकते देखकर मेरी तो जैसे सांस ही अट गई थी मैंने अपनी जिन्दगी में ऐसा मौत का अन्भव कभी नहीं किया था तब ही अचानक मेरे पीछे से एक आदमी आया जिसके हाथ में करीब तीन साल का बच्चा था बच्चा हंस रहा था और आपको ये जानकर हैरानी होगी वो बच्चा ऐसी लड़की का था ऐसा लग रहा था कि बच्चा अपनी माँ को कई दिनों के बाद देख रहा है और इसलिए वो खुश था लेकन उसे इस बात की खबर नहीं थी कि उसकी माँ अब इस दुन्या से जाने वाली है ये सब कुछ मैं देखना पाया और फौरण आई सी यू के बाहर आ गया उस दिन पहली बार ये सब देखकर मेरे आंसों निकल गए मेरे साथ के डॉक्टर ने मुझे समझाया कि डॉक्टरी में सकते दिल रखना पड़ता है वरना ये नौकरी करने बहुत मुश्किल हो जाएगी मैंने जैसे तैसे खुद को संभाला और उस परिवार के पास गया और भरी मन से उन्हें कहा कि अब वेंट्री लेटर हटाने का वक्त आ गया जैसे ही मैंने वेंट्री लेटर उस लड़की के मुझे हटाया कुछ शनों में ही उस लड़की की मौत हो गई डॉक्टरी में अब मैं अपनी आँखों के सामने कई मौतें देख चुका हूँ सच कहूं तो कही बार बहुत दिल दुखता है और कई बार फर्क भी ने पड़ता अब मैंने अपने जज़बातों पर काबू पाना सीख लिया है और शायद इसी वज़ा से अभी तक अपनी नौकरी को काईम रख पाया हूँ